Asthma inhalers, asthma pump, ये ऐसे वर्ड्स हैं जो हम जनरली अस्थमैटिक पेशेंट्स के कॉन्टेक्स्ट में सुनते ही सुनते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा asthma inhalers का यूज़ नहीं करना है। क्यों नहीं करना है ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही साथ कौन कौन से टाइप के इनहेलर्स होते हैं ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आज। Hello everyone, myself doctor Sanskriti और आज हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ऑल अबाउट इनहेलर्स। हम सभी को पता है जब भी हम अस्थमा पेशेंट्स के बारे में बात करते हैं या फिर अस्थमा का कहीं पे भी जिक्र होता है तो सबसे पहले यही सामने आता है कि यार ये इनहेलर्स भी यूज़ करते होंगे, ये इनहेलर्स क्यों यूज़ करते हैं, इनका क्या रोल है, कब कब यूज़ करने होते हैं और कब यूज़ नहीं करने होते हैं। ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। लेकिन इन सारे क्वेश्चंस को अलग रख के अगर मैं एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करूं कि हमें asthma inhalers कितने यूज़ करने हैं, ये हम में से किसी को भी नहीं पता होता है। जनरली डॉक्टर्स बताते हैं, कंसल्ट करते हैं कि आपको इनहेलर्स दिन में इतनी बार यूज़ करना है, लेकिन अगर हम अस्थमा पेशेंट्स के बारे में बात करें तो जब भी उनके सिम्टम्स ट्रिगर हो रहे होते हैं या फिर उन्हें अस्थमा अटैक आ रहा होता है तो सबसे पहले रिक्वायरमेंट होती है इनहेलर की। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन से दो इनहेलर्स होते हैं जो हम डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं, that is control inhalers. Control inhalers को हम दिन में दो बार यूज़ करते हैं ट्वेल्व ट्वेल्व आवर्स के गैप पे। लेकिन अगर हम रेस्क्यू इनहेलर्स की बात करें तो ये जनरली इमरजेंसी कंडीशंस में यूज़ होते हैं, जब आपको बहुत ज़्यादा कफिंग हो रही हो या फिर बहुत ज़्यादा वीजिंग स्नीजिंग हो रही हो या फिर आपकी चेस्ट टाइट हो, तब हम यूज़ करते हैं रेस्क्यू इनहेलर्स। एंड एल्स जो हमारे रेगुलर बेसिस के इनहेलर्स हैं वो हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें ट्वेल्व आवर्स के गैप पे यूज़ करना होता है। लेकिन अब हमारे पेशेंट्स कहाँ गलती करते हैं? हमारे पेशेंट्स गलती ये करते हैं कि जब भी उन्हें ब्रीदिंग इश्यूज हो रहे होते हैं तो वो एकदम से पंप उठाया और लगा लिया। ये एक बहुत बड़ी गलती है क्योंकि हमारी बॉडी, हमारे लंग्स, हमारी बॉडी का मैकेनिज्म उन इनहेलर्स को अडेप्ट कर लेता है और खुद से कोई एक्शन परफॉर्म करने की कोशिश नहीं करता है। हमारी इम्यूनिटी भी बूस्टअप नहीं हो पाती है क्योंकि हमें आदत हो जाती है इनहेलर्स की। और ये हमारी बॉडी को भी पता है कि अगर कुछ भी दिक्कत आती है तो एकदम से इनहेलर्स कोई भी पेशेंट यूज़ कर लेंगे। तो आपको ये समझना है कि इनहेलर्स को बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। इनहेलर्स को सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी कंडीशन में ही यूज़ करें, else you can go for breathing exercises और थोड़ा बहुत लाइफस्टाइल चेंज, क्योंकि breathing exercises plays a very vital role. हम जब भी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस के कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज हम सभी को पता है कि कितनी हेल्दी होती है और कितनी जल्दी हमें अस्थमा, सी ओ पी डी, न्यूमोथोरैक्स जैसे पेशेंट्स में देखने को मिलता है। अब थोड़ी सी अगर हम अस्थमा की सिवियरिटी के बारे में जान लें और थोड़ा सा हम इनहेलर्स की सिवियरिटी के बारे में जान लें तो सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि जब भी हम इनहेलर्स बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि उनके अंदर स्टीरॉइड्स बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, तो उन स्टीरॉइड्स की वजह से हमारे लंग्स कुछ ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है जो हमारी बॉडी को अफेक्ट करते हैं।
इसीलिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि इनहेलर्स का यूज़ बहुत ज़्यादा ना करें। साथ ही साथ आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस भी होते हैं by the use of inhalers. साथ ही साथ आपकी स्किन भी थिकन होना शुरू हो जाती है और साथ में आपकी बोन्स भी वीक पड़ना शुरू हो जाती हैं। और अल्टीमेटली जब इतने सारी चीज़ें आपकी बॉडी में होने लगेंगी तो अस्थमा क्योर होने के चांस होते ही नहीं हैं। ज़्यादा से ज़्यादा inhaler use ना करें, क्योंकि inhaler use करोगे तो आपकी बॉडी पे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलेंगे। हाँ, इमरजेंसी कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं, जब आपको बहुत ज़्यादा खांसी उठ रही हो, जब बहुत ज़्यादा शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रहा है, आप सांस नहीं ले पा रहे हैं, तब आप inhaler use करें। लेकिन हाँ, हर घंटे में, हर आधे घंटे में उठाया और inhaler use कर लिया, that is totally wrong, क्योंकि आपको अस्थमा के साथ ही साथ अपनी बॉडी का भी ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि आप इनहेलर्स का यूज़ बहुत ज़्यादा ना करें, आप एक्सरसाइजेस करें, मेडिसिन लें और अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस लेके आएँ। सुबह उठते हैं तो हेल्दी मॉर्निंग वॉक के लिए आप जा सकते हैं। ये सारी कुछ बातें हैं जो आपको अपने डेली लाइफस्टाइल में ऐड ऑन कर लेनी है। I hope video में मैंने जो भी बातें बताई हैं आप सभी को समझ आई होंगी। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है या आपको कुछ समझ में नहीं आया या फिर अभी भी आपको asthma inhalers के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है, कोई प्रॉब्लम है, तो you can just directly call us on the number given below, या फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी अपनी क्वेरीज मेंशन कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये ध्यान रखिए कि इनहेलर्स का यूज़ बहुत ज़्यादा ना करें, rather than this go for exercises and medicine. Thank you.